हेलो दोस्तों, कैसे हो? आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे इस घर को इतना बनाने में कितना खर्च हुआ है और कितना मटेरियल लगा है। तो चलिए देखते हैं। इधर साइड से 25 फीट चौड़ाई है और सामने से ये 30 फीट लंबाई है, यानी साढ़े सात सौ स्क्वायर फीट है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। दरवाजा का साइज देखा जाए तो चार फीट चौड़ाई है और हाइट सवा सात फीट रखे हुए हैं और अंदर चलते हैं। और हॉल का साइज देखा जाए तो 28 फीट लंबाई है और 10 फीट चौड़ाई है, या 28 फीट बाई 10 फीट का हॉल है। आगे बढ़ते हैं तो आप लोग देख सकते हैं इधर एक किचन के लिए छोड़ा गया है, एग्जॉस्ट फैन के लिए छेदा छोड़ा गया है और इधर ये किचन का छज्जा है। हैं। अभी तो ओपन है लेकिन जगह छोड़ा हुआ है। ये ओपन किचन ही रहेगा, जो कि ये साढ़े छः फीट चौड़ाई रहेगा और दस फीट लंबाई रहेगा, यानी साढ़े छः फीट बाई दस फीट का एक किचन बन जाएगा। इसमें एक खिड़की दिया हुआ है जो कि अढ़ाई फीट बाई साढ़े तीन फीट का है। इधर किचन रहेगा और इधर ये हॉल हो जाएगा। यहाँ से देखते हैं तो दो बेडरूम है, ये पहला बेडरूम और दूसरा बेडरूम और ये टॉयलेट बाथरूम है। तो बेडरूम का साइज देखते हैं। इस बेडरूम का दरवाजा तीन फीट चौड़ाई है और हाइट सवा सात फीट है। अंदर चलते हैं तो आप लोग देख सकते हैं ये है बेडरूम, जिसमें एक खिड़की दिया हुआ है साढ़े तीन फीट बाई चार फीट का, एक वेंटिलेशन है एक डेढ़ का। रूम का साइज देखा जाए तो बारह फीट लंबाई है और दस फीट चौड़ाई है, यानी बारह फीट बाई दस फीट का ये पहला बेडरूम है। और इसमें छज्जा उज्जा कुछ दिया हुआ नहीं है। अब चलते हैं दूसरा रूम में। तो इधर ये पहला रूम हो गया। अब ये टॉयलेट बाथरूम देखते हैं कितना साइज का है। टॉयलेट बाथरूम का दरवाजा अढ़ाई फीट चौड़ाई है और हाइट सवा सात फीट है। आगे बढ़ते हैं तो आप लोग देख सकते हैं ये है टॉयलेट बाथरूम, जिसमें एक वेंटिलेशन दिया गया है एक डेढ़ का। सात फीट चौड़ाई है और बारह फीट लंबाई है। सात फीट बाई बारह फीट का एक टॉयलेट बाथरूम है। तो ये हो गया टॉयलेट बाथरूम। और ये दूसरा बेडरूम है। दरवाजा का साइज देखा जाए तो साढ़े तीन फीट चौड़ाई है और हाइट सवा सात फीट है। और अंदर चलते हैं तो आप लोग देख सकते हैं ये है दूसरा बेडरूम, जिसमें खिड़की दिया हुआ है साढ़े तीन फीट बाई चार फीट का, एक वेंटिलेशन है एक डेढ़ का। ग्यारह फीट चौड़ाई है और बारह फीट लंबाई है, यानी ग्यारह फीट बाई बारह फीट का ये दूसरा बेडरूम है। आप लोग देख सकते हैं इसमें छज्जा उज्जा कुछ दिया हुआ नहीं है। तो ये हो गया दूसरा बेडरूम। आप लोग देख सकते हैं कुछ इस टाइप का ये घर बन रहा है जो कि साढ़े सात सौ स्क्वायर फीट में है। आप देखते हैं कि कितना खर्च हुआ है, ईटा कितना लगा, बालू कितना लगा, सीमेंट कितना, छड़ कितना लगा है। तो चलिए देखते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं ईंट का क्वालिटी एक नंबर ईंट है, जो कि सात रुपया पर पीस मिला। इस घर में टोटल तेरह हजार पीस ईंट लगा है, नीचे से लेकर छत लेवल तक। तेरह हजार के हिसाब से इक्यानवे हजार का ईंट लगा है टोटल, एक नंबर ईंट। और अब देखते हैं छड़ कितना लगा। कॉलम में दिया हुआ है बारह एम एम का, टाइबी में आप लोग देख सकते हैं ये भी बारह एम एम का दिया हुआ है। और लिंटन में दिया हुआ है दस एम एम का। इस घर में टोटल नौ कॉलम दिया गया है और कॉलम में जो छड़ लगा है वो अठारह पीस लगा है और टाइबिंग में लगा है ये सत्रह पीस लगा है। तो बारह एम एम का टोटल पैंतीस पीस हुआ, कॉलम में अठारह पीस और टाइबिंग में सत्रह पीस। और आप लोग देख सकते हैं लिंटन में दिया हुआ है दस एम एम का, ये लगा सत्रह पीस। छज्जा में दिया हुआ है तीन पीस छड़, दस एम एम का छड़ टोटल बीस पीस लगा, जो कि लिंटन में सत्रह पीस लगा और तीन पीस छज्जा में लगा। तो कॉलम का रिंग और लिंटन का रिंग और टाइबीम का रिंग। कॉलम में लगा 200 पीस और टाइबीम में लगा 180 पीस और लिंटन में लगा 180। टोटल मिला के साढ़े पाँच सौ पीस लगभग रिंग लगा। कॉलम में बारह एम एम, टाइबीम में बारह एम एम और लिंटन में दस एम एम और फाउंडेशन का जाली के लिए दस एम एम और रिंग, तार, कांटी सब मिला के
आठ सौ के जी हुआ और आठ सौ के जी का सत्तर रुपये के हिसाब से देखा जाए तो छप्पन हजार रुपया छड़ का हुआ।
बालू लगा दस ट्रक, जो कि छः हजार रुपया पर ट्रक मिला, तो बालू का हुआ साठ हजार रुपये। एक सौ तीस बैग सीमेंट लगा, जो कि पर बैग साढ़े तीन सौ रुपया करके मिला, तो पैंतालीस हजार रुपया सीमेंट का हुआ। और बल्ली पटरा लाया गया था सेटरिंग के लिए, कलम टाइबिम ढालने के लिए, तो उसका हुआ दस हजार रुपये। और लेबर में खर्च हुआ सत्तर हजार रुपये, जिसमें लेबर, मिस्त्री, ठेकेदार सब मिला के। छड़ का हुआ उनचास हजार रुपये, ईंट का हुआ इक्यानवे हजार रुपये, सीमेंट का हुआ पैंतालीस हजार रुपये और गिट्टी का हुआ चौबीस हजार रुपये और बालू का हुआ साठ हजार रुपये और बल्ली पटरा का हुआ दस हजार रुपये और लेबर में खर्च हुआ सत्तर हजार रुपये। तो टोटल जोड़ते हैं तो तीन लाख छप्पन हजार रुपया खर्च हो चुका है अब तक इस घर में, जितना कि काम हुआ है। ये साढ़े सात सौ स्क्वायर फीट है, पच्चीस फीट बाई तीस फीट में, तो आप लोग देख सकते हैं। तो आप लोग को कुछ आइडिया मिल जाएगा कि छत लेवल तक बनाने में साढ़े सात सौ स्क्वायर फीट में कितना खर्च होता है। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी दूसरे साइट पर। चलिए मस्त रहिए, लाइफ एंजॉय कीजिए।